क्या हम हिंदी लैंग्वेज में या फिर किसी रीजनल लैंग्वेज में Affiliate Marketing कर सकते हैं, या फिर सिर्फ अगर सिंपल पकड़े अमेजॉन अफिलिएट?
अगर Affiliate Marketing की बात आती है तो मैं तीन मेरे तीन मेरे लिए टारगेट रहते हैं, ठीक है। तीन टारगेट क्या है, एक तो यूएस का टारगेट है, या फिर आप किसी दूसरी कंट्री को भी टारगेट कर सकते हैं, लेकिन यूएस का मेन टारगेट है, ठीक है। दूसरा टारगेट है इंडिया का टारगेट। अभी इंडिया के इंडिया में भी दो टाइप के टारगेट क्या कहते हैं आप बोल सकते हैं कि एक तो इंग्लिश कंटेंट प्रोड्यूस करना और Affiliate Marketing करना, और हिंदी कंटेंट प्रोड्यूस करना और Affiliate Marketing करना। तीनों भी, भी एक्चुअली ये कहते हैं अच्छा खासा पोटेंशियल है। यूएस में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है क्योंकि कन्वर्जन बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन कंपटीशन कंपटीशन भी उसी हिसाब से ज़्यादा है। उसी तरीके से इंडिया में एक्चुअली ये कहते हैं कंपटीशन उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन कन्वर्जन के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो इंडिया में जैसे मैंने बताया कि इंग्लिश में आप कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो और हिंदी में कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो, तो इंग्लिश में भी ये कहते हैं पोटेंशियल है और हिंदी में भी पोटेंशियल है, क्योंकि खरी, खरीदते तो हर टाइप के लोग हैं। अमेज़न पे क्या हिंदी वाले लोग खरीदते नहीं हैं, हर जगह हर टाइप के लोग खरीदते हैं, लेकिन हो सकता है कन्वर्जन थोड़ा सा कम हो जाए उस केस में, ठीक है। तो आप क्या कहते हैं तीनों भी टारगेट मान के चल सकते हो। पहला टारगेट है यूएसए का, जहाँ से आप बहुत ज़्यादा इनकम कर सकते हो, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा, कंपटीशन ज़्यादा रहेगा। दूसरा टारगेट आप इंडिया में, अगर आपका इंग्लिश अच्छा है तो इंग्लिश में कंटेंट आप क्या कहते हैं ब्लॉगिंग कर सकते हो, और वहाँ से भी ये कहते हैं आप Affiliate Marketing से अच्छी खासी इनकम कर सकते हो। तीसरा टारगेट है आप हिंदी में कंटेंट जनरेट कर सकते हो या रीजनल लैंग्वेज में कंटेंट जनरेट कर सकते हो। हिंदी का एक्चुअली पोटें हिंदी का जो स्कोप है वो बहुत बढ़ता जा रहा है, तो ट्रैफिक आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा और उसके हिसाब से ये कहते हैं कन्वर्जन अगर कम भी रहता है तो ट्रैफिक उसको ये कहते हैं एडजस्ट कर लेगा और आपको ये कहते हैं अच्छा खासा इनकम वहाँ से भी जनरेट कर सकते हैं। रीजनल लैंग्वेजेस का थोड़ा सा स्कोप ये कहते हैं सिर्फ उस पर्टिकुलर रीजन तक ही रहेगा। जैसे महाराष्ट्र के अगर मराठी की बात करें तो सिर्फ महाराष्ट्र का उसका स्कोप है, ठीक है। बाहर थोड़ा बहुत स्कोप आ सकता है, लेकिन मेन स्कोप एक्चुअली महाराष्ट्र में रहेगा। गुजराती का बोलोगे तो जैसे गुजरात का स्कोप है, तो रीजनल लैंग्वेज स्कोप थोड़ा सा लिमिटेड है, लेकिन वहाँ पर कंपटीशन और ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से भी अच्छे खासे कर सकते हो। मैंने हर टाइप के ब्लॉग्स को रिसर्च किया है और देखा है कि हर टाइप के ब्लॉग्स में अच्छा खासा ट्रैफिक आता है। और हिंदी में एक्चुअली मैंने हिंदी या रीजनल लैंग्वेजेस मैंने कभी कभी एक्सपीरियंस लिया नहीं है, लेकिन मुझे यकीन है कि ये हिंदी और रीजनल लैंग्वेजेस में से भी बहुत अच्छा कन्वर्जन आता है।
मैं मेरा मेरा थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस रहा है सर हिंदी में।
हाँ, आपका का तो आपका कैसा एक्सपीरियंस है?
तो हिंदी में एक्सपीरियंस मेरा ज़्यादा ये रहा है कि कन्वर्सन उतने ज़्यादा नहीं होते हैं, हालांकि मतलब एक काफ़ी कम, इवन उससे ज़्यादा एडसेंस से रेवेन्यू हो जाता है अफिलिएट से ज़्यादा हिंदी में मेरा एक्सपीरियंस जहाँ तक रहा है।
तो मेरे ख्याल से हिंदी में जो है ना, हिंदी में ब्लॉगिंग से ज़्यादा बेटर कन्वर्जन एक्चुअली आपको यूट्यूब से मिल सकता है कि हिंदी आपने चैनल स्टार्ट किया और वहाँ पर एक्चुअली आप क्या कहते हैं, हाँ, तो हिंद, हिंदी का चैनल स्टार्ट किया और वहाँ पर जैसे आप फाइनेंस से रिलेटेड, हेल्थ रिलेटेड या डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड टॉपिक के बारे में बात करें तो वहाँ से कन्वर्जन के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि हिंदी में एक्चुअली कंटेंट पढ़ने से ज़्यादा हिंदी में एक्चुअली वीडियोस देखना ज़्यादा पसंद करते हैं, इंग्लिश में कंटेंट पढ़ना ज़्यादा लोग पसंद करते हैं।
हाँ, यूट्यूब से मिल जाता है। यस।